Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं टिप्स एंड ट्रिक के साथ rabri की वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो मैं बनाने वाली हूँ rabri. तो देखिए, मैंने लिया है दूध, ये करीब दो ढाई किलो दूध है और इस दूध को मैंने बड़ी सी कढ़ाई में किया हुआ है, तो आपको भी बड़ी सी कढ़ाई में ही ले लेना है। और इस दूध को अब आपको उबलने देना है जब तक आपको इस ना ही इसमें चम्मच डालनी है ना ही कुछ डालना। अब देखिए, जैसे ही उबले वैसे ही आपको गैस को कम कर देना है और इसकी जो ऊपर मलाई पड़ी हुई है उसको आपको साइड में निकालते जाना है। तो जो हमारे खोआ बनता है ना और rabri बनती है, दोनों में अलग-अलग तरीके से बनता है। जो हमारा खोआ होता है उसको हम सारे को मिक्स करते जाते हैं, चलाते जाते हैं, चलाते जाते हैं। लेकिन जो rabri होती है ना उसकी मलाई को आपको साइड में निकालना होता है, जो कढ़ाई है ना उसके किनारों के साइड में निकालना होता है। इसीलिए हमेशा हमें जब भी आप rabri बना रहे हो, rabri का जो बर्तन है, मतलब कि जो हम हमने कढ़ाई ली है उसको आपको बड़ा रखना है, क्योंकि हम जो इसमें मलाई पड़ेगी उसको हमें साइड में निकालना होता है, ऐसे करके चिपकाना होता है, जैसे कि मैं इसमें लगा रही हूँ। तो देखिए, आपको साइड में इसको लगाते जाना है और फिर से आपको दूध को इसको चला देना है बीच के को, और फिर आपको ऐसे ही छोड़ देना है। आपको बार बार पे बीच में नहीं चलाना है, मलाई सहित इस, इसको बीच में नहीं चलाना है, मलाई को पहले साइड में निकालना है कढ़ाई से जो हमने चिपका रखी है उस तरीके से, फिर आपको चलाना है, फिर से आपको इसी में ही ऐसे ही छोड़ देना है। तो इस तरीके से आप करते जाना और हमारी जो rabri है बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। और मैं तो हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ जब भी मुझे बनानी होती है rabri. तो देखिए, ये हमारी जो rabri है वो जल्दी जल्दी थोड़ा सा ऐसा कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, क्योंकि घर की rabri है तो घर की rabri में तो चेंज हो ही जाता है। मार्केट वाली जो होती है ना, मार्केट बिल्कुल आपने सफ़ेद देखी होगी, वो लोग कुछ केमिकल ऐसा डालते हैं कि वो सफ़ेद ही रहती है। तो देखिए, इस तरीके से हमने इसको बना लिया है। अभी इसमें थोड़ा सा, अगर आपको rabri को थोड़ा सा पतला रखना, हल्का सा पतला लिक्विड टाइप में ज़्यादा में रखना है, तो आपका जो बीच का दूध है ना वो थोड़ा सा ज़्यादा रखना है। और rabri हमारी जो हो गई है उतनी रखना है। मतलब ये जो मेन पार्ट होता है ना, ये साइड वाला होता है, और फिर जो बीच का जो दूध बच जाता है ना, वो दोनों ही मिलके, जो हमारी मलाई है और जो बीच वाला गाढ़ा दूध होता है, उन दोनों को मिलके हमारी rabri बनके रेडी होती है। तो देखिए, इस तरीके से मैंने इतनी सारी कर ली है, rabri बना ली है, मतलब साइड में मलाई निकाल निकाल के इतनी हो चुकी है अब ये। और मैंने गैस को कर दिया है बंद। तो आपको दूध को बीच में भी रखना है, ये नहीं है कि सारे को ही आप निकालते जाओ। और फिर गैस को बंद करने के बाद में आपको इसमें चीनी डाल दी है, गर्म में ही डाल देनी है। और चीनी डालने के बाद में अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर देना है, आपकी चीनी घुल जाए इतना। और फिर आपको इसको ठंडे होने देना है, कढ़ाई को ठंडा हो जाए, कढ़ाई आपकी आप सहन कर सको हाथ से पकड़ने में, उतना आपको ठंडा होने देना है। फिर जो साइड में जो हमारी मलाई चिपकी हुई है साइड से, जो rabri, अब तो rabri बन चुकी है, तो जो हमारी साइड से कढ़ाई के rabri चिपकी हुई है उसको आपको छुड़ा देना है।
तो देखिए अब ये बिल्कुल ठंडी हो चुकी है और अब मैं जो साइड की जो rabri है उसको मैं छुड़ा रही हूँ इस तरीके से। और ये लंबी लंबी है तो आपको इस तरीके से पीस कट कर देने हैं, नहीं तो लंबी लंबी ही पूरी एक ही के में ही rabri पूरी चली जाएगी हमारी जो मलाई जमी हुई है वो। तो आपको छोटे छोटे पीसेस इसको कर देने हैं चम्मच की सहायता से ही। और मैं इसको देखिए इस तरीके से छुड़ा दूंगी और ये हमारी rabri बनके रेडी हो जाएगी। और अगर इसमें और भी आप फ्लेवर करना चाहते हो तो इसमें आप केसर डाल सकते हो और थोड़ी सी इलायची भी डाल सकते हो, जो छोटी वाली इलायची होती है वो वाली इलायची भी डाल सकते हो। और अगर आपको और भी मेवा वगैरह डालनी है जैसे कि काजू बादाम वगैरह, तो आप वो भी डाल सकते हो। जैसे भी आप बनाना चाहो वैसे आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हो। तो गाइस ये रेसिपी आप लोग को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और किस किस पे आती थी इस वीडियो को देखने के बाद, किस पे आ गई है rabri बनाना, वो भी कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। ये हमारी rabri बनके रेडी हो चुकी है। तो चलिए बर्तन में निकाल लेते हैं। और अगर आपको और भी थोड़ी सी लिक्विड फॉर्म में करनी है, इसको थोड़ा सा और हल्का सा पतला रखना है, तो आपको दूध को थोड़ा कम जलाना है। जो नीचे हमने बचा हुआ, बचाया था उसको थोड़ा सा और रख लेना है। तो देखिए हमने इस कटोरे में कर दिया है एक डोंगे में rabri को। तो I hope आप लोग को हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस जरूर कर लेना। तो चलिए विदा लेते हैं यहाँ से, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.